आप देख रही है MNS News सच ज़रूरी है दरसल बुजूर्ग के शट की जव में मुबाइल रखा था जिसने आग लगा गई घटना का वीडियो तेजी से वारल हो रहा है वारल वीडियो में आप देख सकते हैं कि बुजूर्ग इलियास एक चाय के ढाबे पर बैठे हुए थे एक युवाक उनके लिए चाय बना रहा है इतने में बुजूर्ग के जेब में रखे फोन से चिंगारिया निकलने लगी इससे पहले बुजूर्ग को कुछ समझ पाते मुबाइल में आग लग गई जिहां वो उठा कर जल्दी से फोन को जेब में बार से बाहर निकाले हैं और युवाक की मदद से कपड़ों में लगी आग को बुजाते हैं यह घटना पास्ट में लगे सिसी टीवी फुटेज कैमरे में कैद हो गई पुलिस ने बताया कि राज्य में एक महीने से भी कम समय में मुबाइल फोन के फटने का यह तीसरा केस है आपको बता दे कि फोन को कभी भी सूरच की रोशनी में डायर यूज करना स्तुरंत बंद करें जब फोन नॉर्मल टेंपरेचर पर आ जाए तब ही इसे यूज करें जिया इससे पहले 24 एपरेल को त्रीप शूर की ही एक तिसरी कक्षा में पढ़ने वाली एक आज साल की चात्र मुबाइल पर वीडियो देख रही थी बच्ची के हाथ म जोर दर धमाकी के साथ फोन फटा और बच्ची घायल हो गई थी बाद में उसकी मौत हो गई थी इन चार राज्यों में तेजी से फल रहा लंपी वाइरस चपेट में आए 10,000 मावेशी केंडर का वेक्सिनेशन बढ़ाने पर जोर जिया पशुवर में लंपी वाइरस एक पर फिर से तेजी के साथ बढ़ने लगा है जिया मही मा में ही यानी दो सप्ता के भीतर ही इसके करीब 10,000 मामले रिकॉर्ट के गए हैं यह सभी मामले खासकर महराश उत्राखंड करनाता का सिक्किम राज्यों से हमने आया है जिया इन मामलों को लेकर केंडर सरकार भी पू परान लंपी स्कीन बिमारी के मामले में तेजी से बढ़ है जिया बावजूद सिती निरियंतरन में है मंत्राले ने सला दिया कि इसे घबराय की जरूरत नहीं है इसे के लिए वैक्सिनेशन बढ़ाने का आगरा किया गया है दाहिंदू में प्रकाशित रिपोर्ट के मुत साथ मीटिंग करने के बाद पशुपालन मंत्राले के अधिकारियोग और विज्ञानिकों ने कहा है कि संक्रमन उत्ना संक्रमक नहीं है जितना पिछले साल था पशुपालन आयुक्त अभिजीत मृतरा ने बताया है कि पिछले साल वैक्सिनेशन अभियान चलाया गया था इसका बड़ा आसर देखने को मिल रहा है, विछले साल के मुकाबले वैक्सिनेशन के जर्ये दी गई, सुरक्षा ने मामले पर कम रिकॉर्ड किये गए है, उत्राखर्ण में करीब करीब सभी मामले नए, लेकिन करनाटक और महरास्त्र में कुछ मामले मई से पहले सामने आये मंत्राले मिने मिटिंग के दोरान राज्यों के वैक्सिनेशन द्राइब को तेज करते सुनेशित करने का आगरह किया है, अब तक लगबग 9 करोर मविश्यों का तीका करन किया जा चुका है और ठीक होने की दर 94 प्रतिशत से उपर है, केंद्र ने मार्च में सर्कूलर जार मानसून से पहले टिका करन तेज करने को कहा था, डॉक्टर मित्रा ने कहा था कि टीक की जानकारी जानवरों को इस बिमारी की चपेट में आने से सुरक्षित किया, मंत्राले का कहना है कि वैक्सिनेशन के बिना संक्रमन के बहुत अधिक तेजी के साथ फैलने और र्यादा संक्रमक होने की प्रबल आशंका रहती है, प्रभावित राज्यों के पास टिकों का परियाप्त भंडार जिया, छेतरिया पशुपाला निदेशक विजय तेओतिया ने बताया है कि करीब तीन सप्ता पहले शुरू हुई मामारी की इस लहर में करीब दस हजास से ज्यादा मवेशी संक्रमित हो चुकी है, लेकिन कोई बड़ी समस्या नहीं है, ये सबी मामले उत्राकन करनाटक महराश वा सिक्किम राज्यों से दर्श किये गए है, अभी तक राजस्तान में किसी मामले की पुष्टी नहीं हुई है, सभी राज्यों में टिका करन अभियान चला र पीसित हो गई है, राज्यों बी, उपचार और निगरानी पर केंद्रिया निदेशकों का पालन कर रहे है, उन्होंने कहा कि मंत्राले क्यों से सभी राज्यों को फिर जाने वाले उपायों के बारे में सुचित भी कर दिया गया है, एक केंद्रिया टीम ने महराश का दौर भी किया है और दूसरी टेम सिती की निगरानी के लिए जल्द ही उत्रा और करना तक का दौरा करेगी मांसून में वेस्टर रोग ज्यादा फैलते हैं साउधानी की जरुवर्जिया डॉक्टर तेवलिया ने कहा कि केंद्रने राज्यों ने सभी साउधानी बरतने को कहा है क् मांसून के दौरान सेक्टर रोम फैलते हैं जिहां टिका करन के अलावा किंद्रने राज्यों को बिमार्यों के प्रियार्स प्रसार से बचने के लिए जोखिम वाले छेत्रों में फार्मिंग कर कि इतना शक शोदन अभियान चलाने के लिए कहा है उन्होंने कहा है कि सब दावा किया है कि राज्य से हर दिन सत्तर महिला लड़किया गायब हो जाती है और सरका से महिलाओं की सुरक्षा के लिए कदम उठाने को कहा है जिया मारास के उपमुक्य मंत्री देवेंद्र फरण विस जिसके पास ग्रह मंत्री विबाग का प्रभारी भी है को बुद्व द्यक्षर रुपाली चकंकर ने कहा है एक हाली में कहा है कि राज्य के गरम विभाक को राज्य से लापता महिलाओ का पता लगाने के लिए एक पैनल गठित करने हो और इसकी प्रगती पर हर पकवारे एक रिपोर्ट्स पस्तूत करने के लिए कहा गया है मारास राज्य महिला आयोग द्वारा सामने आया एक चिंता जनक आकड़ा यह है कि जन्वरी से मार्च के बीच राज्य में गुमशूद गम महिलाओ के सबसे ज्यादा मामले मुंबई से सामने आया है मारास राज्य महिला आयोग एस डबलू सी की अध्यक्ष ने राज्य महिला आपता महिलाओ की बच्ति संक्या और इन मामलों को संबालने के लिए एक संद्रचना की अनुपस्तिती दोनों पर चिंता जताई है एस डबलू सी की अध्यक्षत रुपाली चाकनकर द्वारा एक प्रेस कॉंफरेंस में प्रस्तूत महाराश पुलिस के आकडों के अनुसार गया एक जन्वरी से 31 मार्च 2023 के बीच राजजबर से 16-35 वर्ष की आयू की कुल 3594 लड़किया याने महिला आय लापता हो गई है जी लाकडों के बार ब्रेक अप से पता चला की लापता मामलों की सबसे अधिक संक्या 383 मुंबई शहर के रिपोर्ट की गई थी जी जी या इसके बाद एहमदानगर में 183 मामले नागपूर ग्रामिन और नासिक ग्रामिन में 179-179 मामले और पूने ग्रामिन और पूने शहर में क्रमश 156 और 148 मामले थे आप हमारे चैनल को आपके मुबाइल पर भी देख सकते हैं मुबाइल आप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से अमने सिवे आप जाउनलोट करें इंस्टालिंग ट्विटर हाई क्लिक फिस्बूक और कई सोचल मीडिया के प्लेटफरम पर हमारा चैनल उपलब देख सकते आप हमारे चैनल को लाइब भी देख सकते हैं www.mnsnews.com पर फिलाल वक्त तो चला दर्चको ब्रेक का ब्रेक सिलोटने के बाद देखेगा देश और दुनिया की तमाम खबरे बने रहे हैं mnsnews पर नमस्कार यह है mnsnews निटबर और आप देख रहे हैं mnsnews